सरकार की एक मंसा रही है कि डिजिटल इंडिया को बढ़ावा देना राजनन गाउंजीला के हम ऐसे आठ से दस गाउं आपको ले चलते हैं जहां पर लगातार बिजली नहीं होती है साथ में इंटरनेट कनेक्ट नहीं होता है और बैंग की भी सुईधा नहीं है आठ से दस किलोमेटर दूरी पर एटीम के लिए लोगों को जाना पड़ता है जिनके पास में एटीम के सुईधा है उनको एटीम चलाना भी नहीं आता है खास तोर पे महिलाओं के पास एटीम है लेकिन उनका एटीम का उप्योग उनके पती या भाई करते हैं मैं अपने बारे में एक छोटा सा उधारान आप लोगों के बीच में बताना चाहती हूँ, बैंग से एक फोन आया और उन्होंने कहा कि आपका एटियम को रिउन्यू करना है, तो हमने अपना पीन कोड बता दिये जिसके कारण हमारे बैंग से 10,000 रुपए गायब हो गया, मे प्रकड़ों के अनुसार 2017-18 में पूरे देश में आनलाइन फ्रांड के वज़ा से लोगों को 30,000 करोर का अनुस्तान हुआ है, मेरा नम मनिशा यादो है, में दमन्जरा गाम में रहती हूं, और सुर्गी मेरा चतिन डड़ाज करमेंगा कियोस्क है, और यह कियोस्क में लगभग एटियर साथ से चलागी हूं, तब जितने सारे यहां गाहों लगई हूं सभी गाहों से लोग आते हैं, प्रनेक्शन जी पूर के गिलें हूं, प्रकांग को लिए में हूं, घर्टेयर साथ सारे से लोगई हूं, यहां दो कम कस्टमर के पास है, जो होते हैं है कि अगर भी एजा को जाते हैं कि मेरा इसमें भी चार्ज कर तार रहा है, तो उससे लिए इंडर रहा है और इसके आलाव मोगाइ में पेतरा के एक होते हैं, जिसके हम मनी टांसर, फंट टांसर करते हैं, तो फुड़ा रिस्क होता है उसमें दी, क्योंकि मेरा भुवा था, इसका पैसा अभी तक नहीं आया, वो इंटरनेक्ट शॉपिंग का था, तभी तब इसका पैसा आया, जो भाएंगें के पहती काता है, तो तो रिस्क है आया अभी सिकल अभी, तब बाराजाद, थीन साथ, दो रुपए हाल का रहा है, हथे बारजा यह थे पहले हुआ था, जो अभी तक राका सिनानी आया थे अच्छे से रिप्लाइम देते, और नदी मेल कादें, पार कादें उचों, बोलते हैं जहां सुईधा वाहां तो इधा, क्यों है, सुईधा तो लगते हैं कि नहीं चलो, कभी भी त्रांजिक्शन कर लेते हैं ल जब पैसा फस्ता यहां तो जहीं ज़्यादा प्रॉब्लम क्रियेट हो जाता है, कि मैं तो समय चाहूंगी, लेकिन सामने वाला कस्टमर को मैं ने समना आपाँ के अगर हम बैंक में जाते हैं पैसा निकालने के लिए तो लिंक फेल हो जाता है, उसके बाद हम लोगों को आ तो कहीं कहीं ये डिजिटल इंडिया है, वो असिधा के करण ये धीमागति से चल रहा है और इसमें यहीं इनका प्रमुख दोस्त है, डिजिटल इंडिया को आगे बढ़ाने के लिए सरकार को चैये की गाओं के युवाओं को प्रसिक्षन दे और गाओं में टावर की सु सर्वर डाउन ना हो, ऐसे टर्प से टेकनलाजी का प्रयोग करें ताकि इस सर्वर हमेसा बना रहा है और लोगों को दिक्कत का सामना ना करना पड़े